नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है और जिसमें बहुत ही बेसिक से और एडवांस तक astrology पढ़ाई जाएगी। अगर आप वो सारी क्लास अटेंड करते हैं तो आप astrology अच्छा सीखेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो आज हम पढ़ाएँगे राहु केतु के बारे में और वक्री ग्रह के बारे में। राहु केतु के बारे में और वक्री ग्रह के बारे में बहुत सारी अवधारणाएँ हैं कि वक्री ग्रह कैसे परिणाम देता है या कैसे परिणाम नहीं देता, राहु केतु कैसे परिणाम देते हैं या उनके परिणाम किस तरह से मिलते हैं, इस तरह की बड़ी धारणाएँ हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि राहु केतु के क्या परिणाम मिलते हैं और राहु केतु क्या हैं, जिससे आपको आगे से कुंडली के अंदर जहाँ भी आपकी कुंडली में राहु केतु हो, आपको प्रेडिक्शन करने में जरा सी भी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो राहु केतु के बारे में एक तो ये है कि इनको ये एक इमेजिनरी पॉइंट है, जहाँ पृथ्वी ऑर्बिट, एक ऑर्बिट है जहाँ पृथ्वी घूम रही है सूरज के चारों ओर, और एक ऑर्बिट है जहाँ चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर घूम रहा है। तो जहाँ दोनों ऑर्बिट इंटरसेप्ट होते हैं वो पॉइंट्स जो है हमारे राहु और केतु कहलाते हैं। तो ये एक इमेजिनरी पॉइंट है, एक मैथमेटिकल पॉइंट है दोनों। और नासा भी इनको इमेजिनरी पॉइंट मानता है और कहते हैं कि सभी प्रकार के ग्रहण जो होते हैं, चाहे वो चंद्र ग्रहण हो या सूर्य ग्रहण हो, जब तक राहु केतु की मदद के बिना नहीं होते। हर ग्रहण के कारक यही होते हैं राहु केतु, और नासा भी इनको इमेजिनरी पॉइंट मानता है। छाया ग्रह होते हैं, इनका कोई अस्तित्व नहीं है। जैसे सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि ग्रह हैं, फिजिकल हैं, ऐसे ये फिजिकली कोई ग्रह नहीं है, छाया ग्रह बोलते हैं इन्हें। और छाया ग्रह बोलने का मतलब ही सिर्फ इतना है कि जैसे भी शेप में ये रहेंगे, जिसके साथ भी ये रहेंगे, उसका रूप धारण कर लेंगे। क्योंकि छाया जो होती है एक तरीके से हवा है, छाया है, जिसके ऊपर पड़ेगी वैसा रूप धारण कर लेगी। अगर छाया को आपने कैद कर लिया एक बर्तन के अंदर, एक वेसल के अंदर, तो वो वेसल का रूप धारण कर लेगी। तो कहने का मतलब यह है कि ये छाया ग्रह हैं, इनका कोई भौतिक अस्तित्व नहीं होता। और शास्त्रों में बताया गया है शनिवत राहु कुजवत केतु, यानी राहु शनि के समान है और केतु मंगल के समान है। ऐसा बोला गया है कि प्रैक्टिस में आपको ये समझना चाहिए कि राहु जो रिजल्ट देता है वो शनि के समान देता है और केतु जो रिजल्ट देता है मंगल के समान देता है। तो राहु आपका अनुशासित नहीं होता। देखिए, दोनों ग्रह ये प्लानिंग करने वाले होते हैं, राहु और केतु दोनों ग्रह प्लानिंग करवाते हैं। जब भी इनकी दशा होगी इंसान कोई ना कोई प्लानिंग जरूर करेगा, लेकिन राहु की दशा में आदमी बुरी और अच्छी दोनों प्रकार की प्लानिंग कर सकता है, लेकिन केतु की दशा में आदमी हमेशा अच्छी प्लानिंग करेगा। ये खास बात होती है कि राहु अनुशासित नहीं होता, केतु अनुशासित होता है। ये दोनों योजनाएं बनाते हैं जिसमें राहु अच्छे बुरे का ख्याल नहीं करता, जबकि केतु करता है। ये एक खास बात है इसमें। राहु और केतु की दशा हो किसी भी जातक की तो सदैव भ्रम की स्थिति बनी रहती है। आदमी के अंदर एक हमेशा चिड़चिड़ापन, एक भ्रम रहता है। तो कहते भी हैं कि राहु की दशा हो या केतु की दशा हो तो आदमी को बड़े बड़े डिसीजंस अपने आप से नहीं लेने चाहिए, किसी घर में बड़े से डिस्कस करके या कंसेंसस के थ्रू ही लेने चाहिए, जिससे कि डिसीजन मेकिंग गलत ना हो। आप ये बड़ा ध्यान रखने वाली बात है। तो ये मैंने आपको बताया कि राहु शनि के प्रकार होता है, केतु मंगल का प्रकार होता है। केतु और मंगल दोनों ये मरणात्मक प्रभाव देने वाले हैं। राहु और शनि दोनों ये अलगावकारी प्रभाव देने वाले हैं। ये जिस चीज पे निगाह डालते हैं, जहां पे ये बैठते हैं, जिस घर में ये बैठते हैं, उस घर के चीजों से अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं। और केतु और मंगल का जो काम होता है वो मरणात्मक प्रभाव देने का होता है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो मैंने आपको बताया राहु केतु के बारे में। दूसरी चीज, राहु केतु को कैसे प्रेडिक्ट करें कुंडली के अंदर। तो राहु केतु यदि आपकी कुंडली में केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, तीसरे भाव में हो, छठे भाव में हो और ग्यारहवें भाव में हो, तो वो शुभ कहलाएंगे। राहु और केतु अगर आपकी कुंडली के केंद्र में है, त्रिकोण में है और राहु तीसरे छठे ग्यारहवें भाव में है, तो वो शुभ कहलाते हैं। वहां पर वो रिजल्ट शुभ देते हैं। इसके अलावा किसी और स्थान में राहु बैठे, खास तौर से आठवें और बारहवें भाव में, तो राहु और केतु बहुत ज्यादा नुकसान देने वाले होते हैं। किसी कुंडली में आठवें बारहवें में राहु केतु हो और उसकी दशा हो तो बहुत ही नेगेटिव परिणाम मिलते हैं। उसमें बड़ा सोच समझ के या मृत्युंजय का जप करना चाहिए, इस तरह का काम करना चाहिए, शिव की आराधना करनी चाहिए। राहु केतु एक सेवक की तरह है, जैसे इसमें लाइन लिखी है, राहु केतु एक सेवक की तरह है। जिस भाव में बैठा है वहां का फल, जिस भाव में है वहां का फल करेगा, और जिस भाव में उसकी दूसरी राशि है वहां का फल करेगा। मतलब इसका क्या है कहने का, इसका मतलब बहुत सिंपल है। मान लीजिए कि किसी कुंडली के ये चौथे भाव में बैठा हुआ है और शुक्र की राशि में बैठा हुआ है, तो उस भाव का फल करेगा। दूसरा, जिस ग्रह की राशि में ये बैठा हुआ है उस ग्रह की दूसरी राशि जिस भाव में है उस भाव का फल भी यही करेगा।
ये राहु केतु में बात होती है कि जिस भाव में बैठे हैं वहां का फल तो ये विशेष रूप से करेंगे, बहुत तीव्रता से करेंगे, और जिस भाव में उस भाव की दूसरी राशि है उस भाव का फल भी ये तीव्रता से करते हैं, उस भाव का फल भी ये प्रदान करेंगे। कैसा फल प्रदान करेंगे उस भाव का, कैसा नहीं करेंगे, ये सोचने वाली बात है। ये अलग से भाव बल के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन राहु केतु केंद्र त्रिकोण में हो, लाभ भाव में हो, तीसरे छठे भाव में हो, तो राहु केतु परिणाम अच्छा देते हैं और अच्छा फल करते हैं कुंडली के अंदर। राहु केतु आठवें और बारहवें भाव में हो तो बहुत ही नेगेटिव परिणाम देते हैं। तो ये हमको ध्यान रखना है कि राहु केतु का फल कैसे मिलता है। राहु केतु जिस ग्रह के साथ बैठे हैं, जिससे ग्रस्त हो, उसके अनुरूप भी व्यवहार करते हैं। वो हमने कहा कि छाया ग्रह है, जिसके साथ बैठेगा उसकी शेप ले लेगा। अगर बृहस्पति के साथ बैठेगा तो बृहस्पति की तरह काम करने की कोशिश करेगा। आल्दो बृहस्पति तो नहीं बन पाएगा, लेकिन बृहस्पति की तरह बनने की कोशिश करेगा, शो ऑफ करने की कोशिश करेगा आपको कि मैं बृहस्पति की तरह गुणवान हूँ, ज्ञानवान हूँ, शीलवान हूँ, इस तरीके से शो करने की कोशिश करेगा आपको। तो ये खास बात होती है राहु केतु में कि जिस भी ग्रह के साथ ये बैठते हैं उस ग्रह का रूप धारण ये कर लेते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि राहु केतु केंद्र में बैठे हो। केंद्र कौन कौन से भाव होते हैं हमारे? पहला, चौथा, सातवां और दसवां। राहु केतु अगर केंद्र में बैठा हो और त्रिकोण के स्वामी साथ हो, यानी पांचवें और नवें भाव का स्वामी उनके साथ आके बैठ जाए, तो वो राजयोग बन जाता है। उसको कोई आपको वो नहीं लगाना है। सपोज कीजिए कि किसी कुंडली में राहु चौथे भाव में बैठा है और मंगल पांचवें भाव का स्वामी है, त्रिकोण का स्वामी है, और वो भी चौथे भाव में आके बैठ जाए, तो छूटते ही जो हम लोग कहते हैं या जो हमारे के बीच एक धारणा प्रचलित है कि राहु और मंगल साथ आ गए तो ये अंगारक योग बन गया, ऐसा नहीं है। ये योग राजयोग बन जाता है, ये अंगारक योग नहीं बनता। क्यों? क्योंकि राहु केंद्र में बैठा है और त्रिकोण के स्वामी के साथ है। तो पहली कंडीशन तो यह है कि राहु केंद्र में हो और त्रिकोण के स्वामी के साथ हो। दूसरी कंडीशन यह है कि राहु त्रिकोण में हो और केंद्र के स्वामी के साथ हो, तो राजयोग बनता है। तो ये देखना चाहिए कि मंगल राहु को आपने साथ देखा तो ऐसा नहीं कि आपने बोल दिया जी अंगारक दोष लग गया। आप चेक कर लीजिए, कहीं मंगल त्रिकोण का स्वामी तो नहीं या कहीं मंगल केंद्र का स्वामी तो नहीं है।
जैसे मेष लगनी कुंडली है, मेष लगनी कुंडली में राहु केंद्र में बैठ जाए आके और गुरु साथ हो, गुरु नवे भाव का स्वामी होता है, त्रिकोण का स्वामी होता है, तो राहु और गुरु चंडाल दोष ना बन के ये आपका एक राजयोग बन जाता है, जो कि हम लोग बोलते हैं कि चांडाल योग बन गया जी, राहु और गुरु साथ बैठे हैं तो चांडाल योग बन गया, लेकिन ऐसा नहीं है, ये एक राजयोग बन जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान देना कि राहु केतु की स्थिति कैसी है। तो राहु केतु के बारे में मैंने दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट आपको बताई कि जिस राशि में बैठेगा उस राशि का फल तो करेगा करेगा, प्लस उस ग्रह की दूसरी राशि जिस भाव में है उस भाव का फल भी राहु केतु करते हैं। ये राजयोग के बारे में बात हो गई। राहु जिस भाव में बैठता है, क्योंकि मैंने बताया कि राहु जो है छाया ग्रह है, एक धुआं है, धुआं फैल गया, उस भाव के ऊपर वो रम जाता है। तो राहु जिस भाव में बैठेगा उस भाव की कारकत्वों के प्रति आपके अंदर पैशन जागृत हो जाएगा। आप उस भाव के रिजल्ट्स को पाना चाहेंगे बाई हुक और बाई क्रुक। तभी कहा गया है कि राहु प्लानिंग करता है और वो प्लानिंग्स दोनों तरह की होती है, अच्छी प्लानिंग भी होती है और बुरी प्लानिंग भी होती है। तो राहु केतु में ये खास बात है कि जिस भाव में वो बैठेंगे उस भाव का पैशन उसमें आ जाता है। और केतु जो होता है वो ध्वज के समान होता है, झंडे का भी उसको संज्ञा दी गई है, वो कभी दल नहीं बदलता। राहु हमेशा दल बदलता है। कहते हैं कि जिसका केतु अच्छा हो कुंडली में, वो इंसान अगर कहीं कंपनी में नौकरी करता है तो वो उस कंपनी में रहेगा, चाहे उसकी सैलरी इंक्रीज बहुत ज्यादा ना कर रहे हों या बाहर उसको इंक्रीज मिल रहा हो, तो वो सोचेगा ठीक है यार इस कंपनी के अंदर है, अच्छा है, कंपनी अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है, सैलरी टाइम से देती है, ठीक है। मतलब वो एक झंडे के तले रहने की कोशिश करता है। तो ये केतु के अंदर बात होती है। तो ये आपको ध्यान देना है। राहु केतु की दृष्टिया के बारे में आपको मालूम ही है कि इनकी दृष्टि भी पांचवा, सातवां और नवी, जैसे गुरु की दृष्टि होती है ऐसी दृष्टि होती है। दृष्टि इनकी हमेशा नुकसानदायक होती है। जिस भी भाव पे ये दृष्टि डालेंगे उस भाव के फल आपको अच्छे नहीं मिलेंगे। और मैंने आपको ये बताया कि राहु केतु अपनी अंतर्दशा में दोनों राशियों का फल करते हैं। जिस राशि में बैठा है उस ग्रह की दूसरी राशि का फल भी राहु करेगा, राहु या केतु करेंगे। वहां का फल कैसा करेंगे?
जिस भाव में बैठा है वहां का फल तो अच्छा करेंगे, लेकिन दूसरी राशि जहां पर है उसका फल कैसा करेंगे, उसका फल करेंगे वो डिपेंड करेगा भाव बल के ऊपर। यानी वो भाव जो है, भाव का स्वामी कैसा प्लेस्ड है, भाव में कौन से ग्रह प्लेस्ड हैं, भाव का कारक कैसा प्लेस्ड है। अगर वो भाव बली है तो उसके फल भी अच्छे होंगे, अगर वो भाव बली नहीं है तो उसके फल नेगेटिव होंगे। तो ये था राहु केतु के बारे में। राहु केतु के बारे में एक ये भी है कि राहु आठवें भाव में हो तो जुआ के लिए तैयार करता है इंसान को, रिश्वत के लिए तैयार करता है इंसान को। राहु नशे एवं नशीले पदार्थ की तस्करी का भी कारक है। राहु का आठवें भाव में होना बहुत अच्छा नहीं होता, बहुत अच्छा नहीं होता मीन्स के बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। पांचवें भाव में केतु हो तो आदमी ज्योतिष बन जाता है, दसवें भाव में बुध हो तो ज्योतिष बन जाता है, आठवें भाव में केतु हो तो परेशानी तो होती है, क्योंकि राहु केतु की आठवें बारहवें भाव में पोजीशन अच्छी नहीं है, लेकिन गूढ़ ज्ञान देता है वो आपको, ये एक खास बात होती है। नवे भाव में केतु हो तो उन्नति देता है आपको। तो ये थे राहु केतु के बारे में जो मैंने आपको बताए। और इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो में मैं थोड़ा सा आपको और आगे राहु केतु के बारे में बताऊंगा। तो आपको अच्छा लगे तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। इसके अलावा हम लोग क्लास करने शुरू करने जा रहे हैं अपनी एडवांस astrology की, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो इसको ज्वाइन कर सकते हैं, नामांकन अपना करा के ज्वाइन कर। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।